कैसे हो दोस्तों? दोस्तों आपको ये बता दूं कि सिंघम अगेन की जो टीम है वो आने वाली है Koffee with Karan Season 8 के एपिसोड कि कौन सा है ये मुझे नहीं पता exactly, I mean third episode है या क्या, क्योंकि आज एक प्रोमो उन्होंने दिया था। मे बी थर्ड एपिसोड में ही आ रही होगी, क्योंकि करीना कपूर पर मुझे ऐसा लग रहा था, हालांकि उन्होंने एपिसोड इतना कंफ्यूजिंग प्रोमो डाला था तो उसमें अजय देवगन के साथ रोहित शेट्टी दिखा था मुझे, पर वो करीना कपूर भी थी, मतलब पूरी सिंघम की टीम आई होगी और वो एक ही एपिसोड था। लेकिन उन्होंने जो झलकें दिखाई ना, उसमें करीना कपूर जब वो बात कर रही थी तब अजय देवगन नहीं थे, अजय देवगन अकेले दिख रहे थे, रोहित शेट्टी के साथ भी दिख रहे थे, तो मे बी उन्होंने वो पिक्चर्स ऐसे ली होगी कि ये अलग-अलग आए ऐसा दिखे मे बी, हाँ, वरना ये मान के चलो कि अगला जो नंबर है वो इन लोगों का है, सिंघम की टीम ही आएगी थर्सडे वाले एपिसोड में। जी हाँ दोस्तों, और वहाँ पे सबसे ज़्यादा मज़ा किया बात तो ये हुई कि अजय देवगन को एक आ, सवाल पूछा गया कि आपका इंडस्ट्री में सबसे मतलब एक दुश्मन कोई बताइए, कोई है क्या? तो उन्होंने बोला था once upon a time you, मतलब करण जौहर को उन्होंने बोला ओपनली कि हाँ दुश्मन थे मेरी इंडस्ट्री में, लेकिन आप थे। इसको बोलते हैं अच्छी डेयरिंग। हाँ वो सिंघम में है वैसे, और करण जौहर वाज शॉक्ड, मतलब शॉक नहीं था वो, वो उसने भी लाइटली लिया वो, पर मज़ा आ गया देख के। एंड I hope यार कि अजय देवगन और करण जौहर भी आए एक फिल्म में अब, क्योंकि मतलब करण जौहर कोई फिल्म बनाए। आ, देखो करण जौहर का जो शेरशाह बनी थी ना सिद्धार्थ मल्होत्रा वाली, उसके बाद मैं उसके मतलब देशभक्ति वाले फिल्म का भी थोड़ा बहुत फ़ैन हो गया। योद्धा आने वाली है इस बार, मैं चाहता हूँ कि यार अजय देवगन को वैसा कोई फिल्म करण जौहर ऑफर करे, क्योंकि रोमांटिक मूवी अगर लाने वाला है अजय देवगन, अगर लाने वाले हैं तो वो तो पता है लव रंजन वाली फिल्में जो कि दे दे प्यार दे टू आ रही है, इसलिए मैं उस टाइप की फिल्म करण जौहर से नहीं एक्सपेक्ट करूँगा। हाँ तो भाई वैसी कोई फिल्म में आना चाहिए ऐसा मुझे तो लगता है। एंड बाकी सिंघम तो है ही भाई, और बहुत सी फिल्में हैं यार अजय देवगन की, पर मैं चाहता हूँ कि वो बिग बजट फिल्मों में काम करे। सो आइदर संजय लीला भंसाली या फिर करण जौहर सी सही। मैं तो चाहता हूँ कि यार स्पाई यूनिवर्स में भी ट्राई करे, मज़ा आएगा। देखते हैं चलो जो भी है। स्पाई यूनिवर्स की अगर मैं बात करूँ और कॉप यूनिवर्स की भी बात करूँ तो दो लोग हैं भाई मेरे अकॉर्डिंग जो सब जगह पे है। वो है दीपिका जो स्पाई में भी है और अब कॉप में भी आई है, और एक है टाइगर श्रॉफ जो स्पाई यूनिवर्स में था, में भी है आगे चल के, नहीं नहीं है अब तो, और कॉप यूनिवर्स में भी आया है। शेयर कीजिए वीडियो को, आपको क्या कहना है इस एपिसोड के बारे में, देखेंगे या नहीं?